Hello friends, good morning to all of you. मैं इंजीनियर राहुल रंजन और STUDY INDIA ADDA के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत करता हूं। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आपने अपने स्क्रीन पे देख रहा होगा कि यहाँ पे आज जो क्लासेस जो होने वाला केमिस्ट्री का सबसे धांसू क्लास है जो कि इंडस्ट्रियल केमिस्ट्री। आपको बता दूं कि इंडस्ट्रियल केमिस्ट्री जो ऐसा एक टॉपिक है, ऐसा एक चैप्टर है जहां से एक क्वेश्चन आपको जरूर दिखा जाएगा दोस्तों। और आपको मैं बता दूं कि ये चैनल पे वही टॉपिक वही चैप्टर करवाया जाता है जहां से क्वेश्चन एग्जामिनर उठाते हैं। तो आपको पता होना चाहिए इंडस्ट्रियल केमिस्ट्री यानी औद्योगिक रसायन से रिलेटेड हम लोग आज पूरा डिस्कशन देखेंगे। सबसे पहले थ्योरी देखेंगे, उसके बाद थ्योरी देखने के बाद दोस्तों उसका हम लोग आज क्वेश्चन लगाने वाले हैं। तो सभी बच्चे रेडी हो जाइए। इंडस्ट्रियल केमिस्ट्री यानी कहने का मतलब औद्योगिक रसायन। सभी लोग वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें जो स्टूडेंट अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं, और वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें, ठीक है ना, क्योंकि आज का क्लासेस बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है और ये सभी के लिए इंपॉर्टेंट है, सभी स्टूडेंट के लिए इंपॉर्टेंट है, क्योंकि बहुत ही ये जो है ना मतलब ऐसा जो है हिडन चैप्टर इसको बोला जा सकता है कि यहाँ पे सिलेबस में उतना हाईलाइट नहीं रहता, लेकिन यहाँ से एक चैप्टर एक क्वेश्चन जरूर देखने को मिलेगा, ठीक है ना। और मैं आपको बता दूं कि पेड स्टूडेंट जो भी है पेड ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हैं जल्द से जल्द ज्वाइन कीजिए जी। पेड ग्रुप में यहाँ पे पचासी चौवालीस इकसठ तिरपन बावन ये नंबर पे आपको व्हाट्सअप करना है, ठीक है ना। आपको बता दूं कि लगभग यहाँ पे जो है 125-30 क्लासेस आज तक हो चुके हैं। आज जो ये क्लासेस नंबर है, ये क्लासेस नंबर आपको बता दूं कितना नंबर का है जी, ये क्लासेस नंबर जो है ना 124, 124 नंबर का क्लास है। इस नंबर पे आपको व्हाट्सअप करना है और ये इस पे जो है 399 आपको सेंड करना है दोस्तों, ठीक है ना। पेड ग्रुप में सारा जितना 124 क्लास अब तक हो गए सारा का सोल्यूशन करके स्टडी मटेरियल आपको मिल जाएगा। तो जल्द ज्वाइन कीजिए, देर मत कीजिए, क्योंकि आपको अब रिवीजन करने का टाइम आ चुका है और रिवीजन करने का टाइम आ चुका है। तो सभी बच्चे रेडी हो जाइएगा। अब हम लोग क्लासेस को शुरू करते हैं, ठीक है ना। तीन सौ निन्यानवे रुपया जो है PAID COURSE के लिए लग रहा है। इस नंबर पर व्हाट्सअप करके इंक्वायरी कर सकते हैं, ठीक है। हम लोग अब क्वेश्चन को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लोग इसका जो है थ्योरी देखेंगे, उसके बाद जो है इसका हम लोग क्वेश्चन देखने वाले हैं, ठीक है ना। तो चलिए सभी बच्चे रेडी हो चुके हैं, तो चलिए फिर देखते हैं सबसे पहले यहाँ से किस टाइप का थ्योरी है और यहाँ से किस टाइप से क्वेश्चन पूछा जाता है। अब जो है प्रॉपर जूमिंग हो गया होगा, सबको प्रॉपर क्लियर दिख रहा है, सभी लोग अपना मेजोरिटी दिखा दीजिए। चलिए फिर यहाँ पे देखिएगा, सबसे पहले हम लोग को क्या देखना है, सिंथेटिक फाइबर यानी संश्लिष्ट जो रेशे होते हैं सिंथेटिक फाइबर। यहाँ से हम लोग को जो है ना, हम लोग को बेसिक कॉन्सेप्ट धीरे धीरे देखना है। इससे रिलेटेड आपको एग्जाम में क्वेश्चन दिखा जाएगा दोस्तों। संश्लेषित फाइबर रहेगा, एक्सप्लोसिव, सॉप जिसको साबुन, रबड़ और क्या बोलते हैं ऑर्गेनिक कंपाउंड कुछ रहने वाला है, जैसे वैक्स मोम होता है, डाई रंजक, ऑयल, फैट। इससे एक क्वेश्चन आपको ना एग्जाम में जरूर देखने को मिलेगा। जब एग्जाम दीजिएगा आपको खुद पता चल जाएगा कि वाकई में सर जो बोल रहे थे ना वो बिल्कुल ही करेक्ट बोल रहे थे। तो चलिएगा ध्यान से देखिएगा, संश्लिष्ट रेशों का निर्माण कार्बनिक यौगिक के बहुलीकरण द्वारा होता है। इस रेशे का उपयोग विभिन्न प्रकार के कृत्रिम वस्तुओं के निर्माण में किया जाता है। सेलुलोज प्राकृतिक रूप से उपयुक्त बहुलक का उदाहरण है। रुई और जूट प्राकृतिक रेशा है। रुई जूट क्या है जी? प्राकृतिक रेशा। यहाँ से जो जो पॉइंट जो है ना, जहां से एग्जामिनर क्वेश्चन उठाता है वो पॉइंट को मैं आपको भिवे लगाते चलूंगा, उसको जो है ना आप भिवे जो है उस चीज को इंडिकेट करते चलेगा, ठीक है ना। वैसे पेड वाले ग्रुप में इसका फाइल जो है PDF प्रोवाइड करा दूंगा, टेंशन नहीं लेना है। ध्यान से देखिएगा, जो सेलुलोज के बने होते हैं। कृत्रिम तरीके से प्रयोगशाला में तैयार किए गए रेशों को संश्लिष्ट रेशा कहते हैं। संश्लिष्ट रेशा किसको बोलते हैं? जो जी जो जो कि वहां पे कृत्रिम तरीका से मैनमेड जो वहां पे जो है ना कृत्रिम तरीका से जो बनाते हैं प्रयोगशाला में तैयार किए जाते हैं, उसको हम लोग क्या बोलते हैं? संश्लिष्ट रेशा यानी सिंथेटिक फाइबर बोलते हैं। जैसे में क्या हो गया, रेयॉन हो गया, नायलॉन हो गया, पॉलिस्टर हो गया, ये सभी से क्या है, संश्लिष्ट रेशा है। ये एग्जाम्पल आपको पूछा जाता है, इसको भिवे लगाइए, ठीक है ना। एग्जाम्पल आपको पूछा जाता है, भिवे लगाइए। रे आपसे पूछ देगा कि आपको बताना है कि संश्लिष्ट रेशा कौन सा है, तीन गो ऑप्शन दे देगा, चार गो ऑप्शन दे देगा, उसमें आपको उसे छाटना है, ठीक है ना। रेयॉन, नायलॉन, पॉलिस्टर, ये सब क्या है, संश्लिष्ट रेशा है, सिंथेटिक फाइबर है। इसको मैनमेड द्वारा जो है ना कृत्रिम तरीका से प्रयोगशाला में बनाया जाता है। चलिए, यहां तक किसी को प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। और कुछ कुछ स्टूडेंट यहाँ पे जो सोच रहे हो ना कार्बन यौगिक के बहुलीकरण किसके द्वारा, तो बहुलीकरण के बारे में तो आपको पता होना चाहिए जी, आपको इलेवेंथ में पढ़ना है बहुलीकरण। बहुलीकरण उसे कहते हैं, बहुलीकरण जो है ना कार्बन के रसायन में प्रारंभ से ही उस विधि को जिसमें यौगिक पदार्थ के दो या दो से अधिक अणु मिलकर एक दूसरा अणु तैयार करते हैं ना, उसी को उसी को जो है ना बहुलक बनाया जाता है, जिसका प्रतिशत संगठन में जो है वहां पे कुछ जो है एक रेशियो में दिया हुआ होता है। और इसी को जो है ना जो कोई एक अणुभार के रूप में जो होता है उसी को जो है ना पॉलीमराइजेशन, बहुलीकरण, इंग्लिश में पॉलीमराइजेशन बोला जाता है उसको, ठीक है ना। लेकिन हम लोग को वहां पे ये चीज वो नहीं है, हम लोग को सिलेबस में यहाँ से ये चीज पढ़ना है। चलिए आगे पढ़ते हैं। रेयॉन क्या है, रेयॉन के बारे में जानना जरूरी है। रेयॉन, रेयॉन एक नवीकृत रेशा है। रेयॉन कौन सा रेशा है जी? नवीकृत रेशा है। इसका रेशा रासायनिक रूप से रुई के रेशे के समान होता है। इसका रेशा जो है ना रासायनिक रूप से रुई के रेशा के समान होता है तथा इसमें रेशम जैसी चमक होती है। रेयॉन में जो है ना रेशम जैसा चमकीला होता है। रेयॉन जो होता है रेशम जैसा चमकीला होता है। मुख्य रूप से रेशा नवीकरणीय स्रोत सेलुलोज से बना होता है, ठीक है। ये जस्ट इंडस्ट्रियल जो मैं आपको सिलेबस आपको करवा रहा हूँ, इंडस्ट्रियल केमिस्ट्री, ये आपका जो है ना थियोरेटिकल पोर्शन है। आपको मैं बता दूं केमिस्ट्री का आपको पूरा टॉपिक कंप्लीट करा दिया गया है, सिर्फ एक और एक और चैप्टर बचा हुआ है। वो चैप्टर मेन चैप्टर कौन है जी? Carbon and and its compound. Carbon and compound बहुत ही स्कोरिंग चैप्टर है, उसको जल्द ही करवाया जाएगा, ठीक है ना। ध्यान से देखिएगा।
इसलिए इस रेशे को नवीकृत रेशा कहते हैं। रेयॉन का उपयोग जो है ना कपड़ा, शैल चिकित्सक संबंधित पटिया बनाने में तथा टायर एवं कालीन के रूप में निर्माण किया जाता है। आपसे जो है ना यहाँ पर आपको याद क्या करना है, आपको याद करना है कि इसका एग्जाम्पल, रेयॉन का एग्जाम्पल कहाँ यूज होता है वो चीज को। नायलॉन के बारे में देख लेते हैं। नायलॉन जो कि आप रस्सी नायलॉन का जो देखते हैं ना वो चीज, अमेरिकी वैज्ञानिकों ने इसे पॉलीमाइड, पॉलीमाइड युक्त कृत्रिम रेशा को संश्लिष्ट करने के बाद एक नया पदार्थ बनाया था जिसे नायलॉन कहते हैं। नायलॉन एक क्या है जी, थर्मोप्लास्टिक है। ये चीज आपसे पूछा जाता है, नायलॉन क्या है, थर्मोप्लास्टिक है, ठीक है ना। नायलॉन क्या है, थर्मोप्लास्टिक है। एपिडिक अम्ल और हेक्सामेथिलीन डाइएमाइन के योग के बहुलीकरण द्वारा बनाया जाता है। वास्तव में नायलॉन मानव द्वारा संश्लेषित किया गया पहला रेशा है। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको भी लगाइए। मानव द्वारा संश्लिष्ट किया गया प्रथम रेशा कौन है जी, नायलॉन है, ठीक है ना। ये चीज आपको एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है। नायलॉन के अवयव प्राकृतिक रूप से उपलब्ध नहीं होते हैं, इसका उपयोग मशीन के पुर्जों बनाने हेतु प्लास्टिक के रूप में किया जाता है, ठीक है। अब आते हैं पॉलिस्टर। पॉलिस्टर कपड़ा के बारे में जानते ही होंगे, पॉलिस्टर के बारे में जान लेते हैं थोड़ा सा। पॉलिस्टर एक अन्य संश्लिष्ट रेशा है, पॉलिस्टर भी एक संश्लिष्ट रेशा ही है, ठीक है ना। संश्लिष्ट रेशा यानी सिंथेटिक फाइबर जो कि मैनमेड द्वारा होता है, जिसे इंग्लैंड में विकसित किया गया था। यह एस्टर का एक बहुलक है। किसका बहुलक है? एस्टर का बहुलक है। इसका निर्माण हाइड्रोक्सिल ग्रुप युक्त कार्बनिक यौगिक से कराने से होता है। क्योंकि इसमें से एक एस्टर ग्रुप होते हैं इसलिए इसे पॉलिस्टर कहते हैं। पॉलिस्टर कहने का मतलब क्योंकि इसमें एक एस्टर ग्रुप होते हैं। इसी, इसके रेशे बहुत कम पानी सोखते हैं। पॉलिस्टर कपड़ा वैसे भी देखते होंगे कि पानी कम सोखता है, इसलिए पॉलिस्टर जल्दी जो है सूख जाते हैं। इसका उपयोग साड़ी बनाने में, पर्दा बनाने में, नौकाओं के पाल बनाने में एवं अग्निशमक के लिए हौज पाइप बनाने में किया जाता है। एग्जाम्पल इसका याद कर लीजिएगा, ठीक है ना। पॉलिस्टर का यूज कहाँ होता है। मेन जो है प्लास्टिक से क्वेश्चन आपको पूछा जाता है। यहाँ पे प्लास्टिक मैं आपको दिखाऊंगा क्वेश्चन कहाँ कहाँ से पूछता है, और वो चीज जो है ना हम लोग जब क्वेश्चन करेंगे अभी तो वहां पे सारा कॉन्सेप्ट को क्लियर होगा, ठीक है ना। तो मैं आपको बताऊंगा कि देखिए जो मैं आपको बताया था वहां से क्वेश्चन पूछा जाता है। चलिए फिर आगे यहाँ पे देखते हैं। प्लास्टिक ऐसे पदार्थ का समूह है, प्लास्टिक एक ऐसा पदार्थ का समूह है जो आसानी से मोड़ा जाता है, बिल्कुल ये तो सिंपल प्रॉपर्टी, बेसिक प्रॉपर्टी है, तथा उसे किसी भी आकार में ढाला जाता है। पॉलीएमाइड एवं पॉलिस्टर प्लास्टिक का उदाहरण है। आपसे पॉलीएमाइड पूछ देगा ये किसका एग्जाम्पल है जी, या फिर पॉलिस्टर किसका एग्जाम्पल है, दोनों जो है ना किसका है, प्लास्टिक का ही एग्जाम्पल है। आजकल अनेक रासायनिक विधियों द्वारा अनेक प्रकार के प्लास्टिक बनाए जाते हैं। ऊष्मा के प्रभाव के आधार पर प्लास्टिक के दो भागों में बांटा गया है। पहला भाग क्या है जी, प्राकृतिक प्लास्टिक, दूसरा कृत्रिम प्लास्टिक।
प्राकृतिक प्लास्टिक यानी इसको क्या बोला जाता है? नेचुरल प्लास्टिक। और कृत्रिम प्लास्टिक को क्या बोला जाता है? आर्टिफिशियल प्लास्टिक बोला जाता है। प्राकृतिक प्लास्टिक यह एक ऐसा प्लास्टिक है जिसे गर्म करने पर मुलायम तथा ठंडा करने पर कठोर हो जाता है। इसका प्रॉपर्टी है, गर्म कीजिएगा तो मुलायम हो जाएगा, प्लास्टिक देखते होंगे गर्म होने पर मुलायम हो जाता है और ठंडा करने पर बहुत ही कठोर हो जाता है, हार्ड हो जाता है। लौह इसका एक अच्छा उदाहरण है, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। कृत्रिम प्लास्टिक क्या होता है? इस प्लास्टिक में इस प्रकार के प्लास्टिक कृत्रिम विधि द्वारा बनाए जाते हैं। कृत्रिम प्लास्टिक के दो भागों में बांटा गया है। पहला क्या है? थर्मोप्लास्टिक, जिसको उष्मीय प्लास्टिक बोला जाता है। थर्मोप्लास्टिक यानी उष्मीय प्लास्टिक। उष्मीय प्लास्टिक गर्म किए जाने पर मुलायम एवं ठंडा करने पे कठोर होता है। गर्म करने पे मुलायम और ठंडा करने पे क्या होता है? कठोर होता है। इस प्रकार के गुण उसमें सर्वदा विद्यमान होते हैं, चाहे उसे कितनी ही बार गर्म या ठंडा क्यों न किया जाए, उसका प्रॉपर्टी चेंज नहीं होने वाला है। ये उसका ओरिजिनल प्रॉपर्टी है। पॉलीएथिलीन, टेफ्लॉन, ये सब क्या है? एग्जाम्पल है उष्मीय प्लास्टिक, थर्मोप्लास्टिक का एग्जाम्पल इसका ध्यान में रखना है जी, एग्जाम्पल ध्यान में रखना है, एग्जाम्पल से क्वेश्चन पूछ देगा। अब आते हैं थर्मोसेटिंग। थर्मोसेटिंग प्लास्टिक जिसको बोला जाता है ताप दृढ़ प्लास्टिक, वैसा प्लास्टिक जिसे गर्म करने पर मुलायम, गर्म करने पे मुलायम हो जाता है लेकिन फिर दोबारा गर्म करने पे मुलायम नहीं होता, वैसे प्लास्टिक को ताप दृढ़ प्लास्टिक यानी थर्मोसेटिंग प्लास्टिक बोला जाता है। जैसे इसका एग्जांपल क्या हो गया? बेकेलाइट। इसका एग्जांपल कौन सा हो गया? बेकेलाइट और मैलेकाइन, ये दोनों किसका एग्जांपल है जी? थर्मोसेटिंग प्लास्टिक यानी ताप दृढ़ प्लास्टिक इसको बोला जाता है। चलिए हम लोग प्लास्टिक के बारे में थोड़ा बेसिक हम लोग कॉन्सेप्ट को देखे हैं। अब आते हैं थोड़ा सा जो ये टेबल है ना, ये टेबल बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये टेबल आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट है। कैसे इंपॉर्टेंट है ध्यान से देखिएगा, कैसे इंपॉर्टेंट है ध्यान से देखिएगा। टेफ्लॉन एक पॉलीमर है जी, टेफ्लॉन ये मोनोमर उतना नहीं पूछता, इसका उपयोग पूछेगा। टेफ्लॉन का यूज कहाँ होता है डायरेक्ट पूछेगा आपसे, पूछेगा जैसे टेफ्लॉन है इसका यूज क्या होता है, नॉन स्टिक कुकिंग बर्तन बनाने में यूज होता है, नॉन स्टिक कुकिंग बर्तन बनाने में यूज होता है। पॉलीथीन का यूज क्या होता है, पैकिंग सामग्री बनाने में यूज होता है, जैसे थैलियां, ट्यूब, ये सब जो है यूज होता है। टेफ्लॉन बहुत और इंपॉर्टेंट है, यानी समझिए कि पूरा टेबल याद कर लीजिएगा। आपको याद क्या करना है, पॉलीमर और उसका उपयोग को याद करना है। क्या याद करना है, पॉलीमर और उपयोग को मैं लिख देता हूं, टेबल को याद करना है, टेबल को याद करना है। यहां से एक क्वेश्चन दिखने को जरूर मिलेगा। पॉलीथीन का यूज कहाँ होता है जी, पॉलीथीन का यूज होता है पैकिंग सामग्री बनाने में। पीवीसी का यूज कहाँ होता है, केबल, जो पीवीसी केबल होता है ना, तार वायर ये सब उसमें बनाने में होता है। नायलॉन का यूज कहाँ होता है, वस्त्र को बनाने में। टेरिलीन का यूज क्या होता है, ये भी वस्त्र को बनाने में होता है।
पॉलीस्ट्रीन का यूज रेडियो और टेलीविजन बनाने में होता है। पॉलीप्रोपाइलीन का यूज ट्यूब बनाने में होता है, ठीक है ना। ये स्टायरीन का ये फॉर्मूला भी आप जो है ना मोनोमर याद कर लीजिएगा, कभी कभी पूछ लिया जाता है। और फिर एथिलीन का, एथिलीन और स्टायरीन, ये एक बार देख लीजिएगा टेबल को। अब आते हैं हम लोग रबड़ के बारे में जानते हैं। रबड़ क्या है, रबड़ क्या है। वैसे तो रबड़ के बारे में बहुत लोग जानते भी होंगे, लेकिन हमको जानना बेसिक है कि रबड़ आखिर होता क्या है। रबड़ आखिर होता क्या है। रबड़ प्रकृति में पाए जाने वाले क्या है, बहुलक है, जिसे रबड़ के वृक्ष से लैटेक्स के रूप में प्राप्त किया जाता है। रबड़ कहां से प्राप्त किया जाता है जी? किसी वृक्ष के लैटेक्स से जो है उसको प्राप्त किया जाता है। रबड़ का आकार आसानी से बदला जाता है बिल्कुल, लेकिन खिंचाव बल हटा लेने पर यह फिर से अपनी पुरानी आकृति ग्रहण कर लेते हैं। रबड़ का जो है ना जो है प्रॉपर्टीज है, यह अत्यधिक लचीला पदार्थ है। प्राकृतिक रबड़ आइसोप्रीन नामक मोनोमर का बहुलक है। ये ये देखिए यहाँ से क्वेश्चन एग्जामिनर निकाल लेगा, ठीक है ना, इसको भी लगाइए, यहाँ से क्वेश्चन निकाल लेगा। दो हजार, दो हजार नहीं, सतासी अट्ठासी के एग्जाम में जो है ना ये क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है ना। तो आपको डायरेक्ट पूछ देगा प्राकृतिक रबड़ किसका बहुलक है, तो आइसोप्रीन का बहुलक है। किसका बहुलक है जी? आइसोप्रीन का बहुलक है। स्टार मार्क याद कर लीजिए, स्टार मार्क इसको याद कर लीजिए, ठीक है ना। यह थर्मोप्लास्टिक है, लेकिन जब इसे सल्फर के साथ गर्म करने के बाद कोई आकार दे दिया जाता है तो यह उस आकार को बनाए रखता है, क्योंकि उस प्रक्रिया के दौरान सल्फर रबड़ के अणुओं की श्रृंखलाओं में संजो कर उसे परस्पर तिर्यक बंधक यानी थ्री डायमेंशनल बना लेता है। इस प्रक्रिया को रबड़ का बल्कनीकरण किया जाता है, बल्कनाइजेशन, बल्कनीकरण कहते हैं इस प्रक्रिया को, जिसमें सल्फर को बना को मिलाने के बाद उसका प्रॉपर्टी चेंज होता है, ठीक है ना। इस प्रकार के रबड़ का उपयोग दस्ताना बनाने में, रबड़ पैड बनाने में, ट्यूब बनाने में किया जाता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। संश्लिष्ट रबड़ में बना ब्यूना रबड़, नियोप्रीन रबड़, ये उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। इसका उपयोग टायर बनाने में किया जाता है। चलिए हाँ, ये रबड़ का उपयोग टायर बनाने में किया जाता है, पूछ लिया जाता है, ठीक है। अब आते हैं हम लोग कुछ नीचे देखते हैं। यहाँ पे थ्योरी वाला को ये चैप्टर है, एक बार देख लीजिएगा पूरा जो है ना, इसका PDF आपको प्रोवाइड करा दिया जाएगा पेड वाले ग्रुप में, मजा आ जाएगा थ्योरी पढ़ने के बाद।
चलिए आगे बढ़ते हैं। सम ऑर्गेनिक कंपाउंड के बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं, जिसको पीवीसी, पीवीसी क्या है जी? पॉलीविनाइल क्लोराइड इसको फुल फॉर्म होता है। पीवीसी का फुल फॉर्म पॉलीविनाइल क्लोराइड होता है, या विनाइल क्लोराइड के बहुलीकरण से प्राप्त होता है। इसका उपयोग पतली चादर, फिल्म, बरसाती सीट कवर ये सब में बनाया जो यूज होता है। बेकेलाइट क्या है? ये जो है फिनॉल और फॉर्मल्डिहाइड को सोडियम हाइड्रोक्साइड की उपस्थिति में गर्म करके प्राप्त किया जाता है। किसका? फिनॉल और फॉर्मल्डिहाइड को सोडियम हाइड्रोक्साइड की उपस्थिति में गर्म करके प्राप्त किया जाता है तो बेकेलाइट प्राप्त होता है। इसका उपयोग रेडियो, टेलीविजन ये सब में किया जाता है। इतना जानना जरूरी है, इसका उपयोग जो है ना पूछा जाता है। पॉलीथीन क्या है जी? यह एक थर्मोप्लास्टिक है। पॉलीथीन क्या है? थर्मोप्लास्टिक है जो एथिलीन के बहुलीकरण से प्राप्त किया जाता है। ये सब चीज पॉइंट है ना, ये पूछा जाता है किसका बहुलीकरण से प्राप्त होता है, तो आपको बताना पड़ेगा पॉलीथीन एथिलीन के बहुलीकरण से प्राप्त होता है, ठीक है ना। इसके पाइप, तार के ऊपर के आवरण, पैकिंग थैलियां, ये सब बनाने में जो है पॉलीथीन का यूज किया जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे हम लोग को जानना कौन सा जरूरी है, रैक्सिन क्या होता है, सभी को डिटेल में बताया जा रहा है, टेंशन नहीं लीजिए। रैक्सिन क्या होता है जी? रैक्सिन, रैक्सिन क्या होता है बताइएगा। रैक्सिन क्या होता है, जिसको रैक्सिन जो है ना ये कृत्रिम चमड़ा है। रैक्सिन क्या है? कृत्रिम चमड़ा। इसका उपयोग सेलुलोज या वनस्पति से प्राप्त होता है। इस अच्छा रैक्सिन मोटे बैग्स पर पायरोक्सिलीन का लेप चढ़ा करके बनाया जाता है, ठीक है ना, उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। सीएफसी के बारे में देख लेते हैं थोड़ा सा। इसका पूरा नाम क्लोरोफ्लोरोकार्बन है, इसे फ्रियॉन भी बोला जाता है। ये इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन निकल सकता है। ये जो है ना सीएफसी का जो है फ्रियॉन भी बोला जाता है, सीएफसी को फ्रियॉन भी बोला जाता है, इसको इंपॉर्टेंट है, याद कर लीजिएगा। या ओजोन रक्त, ओजोन क्षरण जो होता है, ओजोन क्षरण जो होता है ना, ओजोन, ओजोन परत के क्षरण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है जी। इसका उपयोग विलायक पर्यवेक्षक या प्रशीतक के रूप में उपयोग किया जाता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, लैक्टिक एसिड के बारे में भी थोड़ा सा देख लेते हैं। लैक्टिक एसिड क्या है? एक, यह एक मोनोहाइड्रोक्सी अम्ल है। लैक्टिक एसिड क्या है? मोनोहाइड्रोक्सी अम्ल है, जो क्या होता है, जो जल में विलेय तथा कार्बनिक विलायकों में अविलेय होता है। इसका प्रॉपर्टीज होता है, यह खट्टे दूध में पाया जाता है। मांसपेशियों में इसका अम्ल से एकत्रित होने पे जो है ना, जो क्या होती है, थकावट का अनुभव होता है, वीकनेस टाइप के, थकावट टाइप के अनुभव होता है। लैक्टिक एसिड अगर मनुष्य के शरीर में इकट्ठा हो जाता है तो थकावट जैसा महसूस होने लगता है। एलएसडी क्या है जी? ये उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। एस्प्रिन क्या है? यह एक पीड़कनाशी दवा है, ये पूछा जाता है। ये एस्प्रिन क्या है? यह एक पीड़कनाशी दवा है। एस्प्रिन क्या है? पीड़कनाशी दवा है, जिसको एसिटाइल एसिटी सॉरी एसिटाइल सेलिसिलिक अम्ल को एस्प्रिन भी बोला जाता है। गैक्सेमेन ये भी उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। डीडीटी, हाँ डीडीटी इंपॉर्टेंट है, ध्यान से देखिएगा। डीडीटी क्या है? डीडीटी को क्लोरल से बनाया जाता है, डीडीटी को क्लोरल से बनाया जाता है और यह एक प्रमुख कीटनाशक है जिसका पूरा नाम डाइक्लोरोफिनाइल डाई ट्राइक्लोरोइथेन इसका पूरा नाम है, ठीक है ना। क्या नाम है जी? डाइक्लोरो डाइक्लोरो डाइफिनाइल ट्राइक्लोरोइथेन इसका पूरा नाम है। डीडीटी का फुल फॉर्म है, ठीक है, याद कर लीजिएगा। अच्छा क्वेश्चन, यहां से क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है ना। डाइक्लोरो डाइफिनाइल ट्राइक्लोरोइथेन इसका फुल फॉर्म पूछा जाता है, फुल फॉर्म याद कर लीजिएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आगे हम लोगों के सामने क्या है? एक्सप्लोसिव जिसको विस्फोटक के रूप में जाना जाता है। एक्सप्लोसिव जिसको विस्फोटक के रूप में जाना जाता है क्या है जी? चलिएगा, एक्सप्लोसिव जिसको विस्फोटक के रूप में जाना जाता है क्या है, इसके बारे में थोड़ा देख लेते हैं। उसके बाद हम लोग साबुन के बारे में देखेंगे, उसके बाद ऑयल और फैट, वैक्स, डाई सभी के बारे में देखेंगे, तभी हम लोग इसका क्वेश्चन लगाने वाले हैं, क्योंकि यहाँ से थ्योरेटिकल को चैप्टर है, यहाँ से ये क्वेश्चन एग्जाम में देखने को मिलता है। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को देखिएगा। विस्फोटक क्या है जी? वो ऐसा पदार्थ जिसके दहन से अत्यधिक ऊष्मा उत्पन्न एवं तीव्र ध्वनि उत्पन्न होता है ना, उसी को विस्फोटक बोलते हैं, ठीक है। अब डायनामाइट क्या है? डायनामाइट के बारे में अल्फ्रेड नोबेल ने जो खोज किया था, कब किया था? उन्नीस अठारह सौ तिरसठ में किया था। ये बहुत बार पूछा गया है, बहुत बार ये पूछा गया है। अठारह सौ तिरसठ में डायनामाइट का आविष्कार हुआ था। आधुनिक डायनामाइट में नाइट्रोग्लिसरीन की जगह सोडियम नाइट्रेट का प्रयोग किया जाता है, ठीक है ना। नाइट्रोग्लिसरीन जो है जनरली यूज किया जाता था, लेकिन उसके जगह सोडियम नाइट्रेट का प्रयोग किया जाता है। अब बात करते हैं टीएनटी। टीएनटी क्या है जी? टीएनटी हल्का पीला क्रिस्टलीय ठोस पदार्थ है। यह टॉलविन C six H five C H three का सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल एवं सांद्र नाइट्रिक अम्ल यानी एच एन ओ थ्री की क्रिया करके बनाया जाता है। इसका सबसे अधिक उपयोग होना विस्फोटक के रूप में टीएनटी का यूज किया जाता है। इसका पूरा नाम जो होता है ट्राई नाइट्रोटॉलविन, ये याद कर लीजिएगा, पूरा नाम पूछ लिया जाता है, फुल फॉर्म टीएनटी का ट्राई नाइट्रोटॉलविन होता है, ठीक है। टीएनजी क्या है? ट्राई नाइट्रोग्लिसरीन एक रंगीन गैसीय द्रव है, डायनामाइट में ये सब यूज होता है। टीएनपी भी डायनामाइट में यूज होता है। सब जो है ना एक्सप्लोसिव यानी विस्फोटक पदार्थ है, ठीक है ना। इसे पिक्रिक अम्ल भी बोलते हैं। टीएनपी को पिक्रिक अम्ल भी बोला जाता है, या फिनॉल एवं सांद्र नाइट्रिक अम्ल का भी क्रिया से बनाया जाता है। सभी लोग वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा जी, कोई आपस में बातें नहीं करेगा। यहाँ से आपको एक क्वेश्चन जरूर एग्जाम में दिखने को मिलेगा, सो बी सीरियस होकर के स्टडी किया कीजिए।
बी सीरियस होकर के स्टडी किया कीजिए, ठीक है, बी सीरियस होकर के स्टडी किया कीजिएगा। यह हल्का पीला क्रिस्टलीय ठोस होता है जो अत्यधिक विस्फोटक होता है, ठीक है ना। आरडीएक्स क्या है जी? आरडीएक्स के बारे में थोड़ा देख लेते हैं। यह भी एक विस्फोटक पदार्थ है जो संयुक्त राज्य अमेरिका में साइक्लोनाइट, जर्मनी में हैक्सोजन, इटली में टी फोर के नाम से जाना जाता है। देखिएगा विस्फोटक है आरडीएक्स, जिसमें संयुक्त राज्य अमेरिका में इसको दूसरा नाम से जाना जाता है, साइक्लोनाइट के नाम से जाना जाता है यूएसए में, एंड जर्मनी में हेक्सोन के नाम से जाना जाता है आरडीएक्स को, और इटली में टी फोर के नाम से जाना जाता है। इसमें प्लास्टिक पदार्थ होता है जिसमें पॉलीब्यूटाइल एक्रिलिक अम्ल एवं पॉलीयूरेथीन मिला करके पॉलिस्टर ब्रांडेड एक्सप्लोसिव बनाया जाता है। आपसे वहां से डायरेक्ट ये क्वेश्चन नहीं पूछेगा, आपसे पूछेगा आरडीएक्स क्या है, विस्फोटक पदार्थ है, ये जानना है, ठीक है ना। चलिएगा आगे बढ़ते हैं, थोड़ा सा अल्कोहल के बारे में भी थोड़ा सा देख लेते हैं। अल्कोहल के बारे में जैसे देखिएगा, एक होता है एब्सोल्यूट अल्कोहल, एक पावर अल्कोहल होता है। परिशुद्ध अल्कोहल एब्सोल्यूट अल्कोहल को बोला जाता है जिसमें हंड्रेड परसेंट शुद्ध होता है, इसीलिए परिशुद्ध अल्कोहल बोला जाता है, पूर्णतः शुद्ध एवं निर्जल होता है, ठीक है। और एक पावर अल्कोहल होता है जो शक्ति उत्पादन में प्रयुक्त होता है, प्रयुक्त होने के कारण इसे शक्ति अल्कोहल बोला जाता है। यह परिशोधित एस्पिरिन, बेंजीन, ये सब पढ़ने वाला है, थ्योरी मैं प्रोवाइड करा दूंगा, पढ़ लीजिएगा, ठीक है ना। देखिएगा ये सब जो है ना पढ़ लीजिएगा, ये सब पढ़ लीजिएगा, पढ़ने वाला पॉइंट है। एथाइल अल्कोहल का फॉर्मूला पढ़ लीजिएगा, जो फॉर्मूला पूछ लेता है, grain alcohol, rectified alcohol, rectified alcohol नहीं, हाँ कास्ट अल्कोहल, ये पढ़ लीजिएगा। पेड वाले ग्रुप में मैं PDF प्रोवाइड करा दूंगा, यहाँ से जो है ना क्वेश्चन पूछ सकता है, थ्योरेटिकल है, जस्ट पढ़ लीजिएगा। साबुन के बारे में देख लेते हैं, यहाँ से इंपॉर्टेंट है। फिर साबुन के बारे में देख लेते हैं, साबुन क्या है? साबुन उच्च वसा अम्ल, देखिए हायर फैटी एसिड है, जिसमें ओलेइक एसिड, इसका फॉर्मूला ये होता है, और पोमिटिक अम्ल, ठीक है, एवं एस्ट्रिएटिक अम्ल का सोडियम लवण होता है। इसका उपयुक्त अम्लों से प्राप्त साबुन किस इस प्रकार है। आप टेंथ में साबुन के बारे में पढ़े होंगे, टेंथ में इस सिलेबस से साबुन के बारे में पढ़ना, और वहां से क्वेश्चन जो है एग्जाम, बोर्ड के एग्जाम में भी पूछा जाता है, ठीक है ना। ये जस्ट इसका फॉर्मूला याद कर लीजिएगा, सोडियम ओलिएट और सोडियम पोमी पोमिटेट और क्या है जी सोडियम एस्ट्रिएट, ये तीनों का फॉर्मूला पढ़ लीजिएगा। यहाँ से जो फॉर्मूला का पूछ सकता है, लेकिन क्या पूछेगा वो मैं बता रहा हूँ, ध्यान से देखिएगा। साबुन वनस्पतिक तेल यानी वेजिटेबल ऑयल या वसाओं का क्षार द्वारा अपघटन करके बनाया जाता है। वनस्पतिक तेल एवं वसा ग्लिसरॉल के ट्राइस्टर होते हैं, यहाँ से वो चीज नहीं। साबुनीकरण जल एवं अपघटन की वैसी क्रिया जिसमें क्षारों द्वारा वनस्पति तेलों एवं वसाओं के अपघटन की क्रिया के फलस्वरूप वसा अम्लों के क्षारीय लवण और ग्लिसरॉल प्राप्त होने को साबुनीकरण कहती है। तो जस्ट डिफिनेशन है, डिफिनेशन थोड़ी पूछेगा आपसे, आपसे पूछेगा क्या, यहाँ से देखिएगा।
साबुन का उत्पादन, साबुन के उत्पादन में अनेक प्रकार के तेल एवं मिश्रित युक्त होते हैं, जैसे अलसी का तेल, नारियल का तेल, मूंगफली का तेल, सोयाबीन का तेल, बिनौले का तेल। ये एग्जाम्पल पढ़ लीजिएगा, एग्जाम्पल कभी कभी पूछ लिया जाता है, ठीक है ना। आदर्श साबुन की विशेषताएं, विशेष आदर्श साबुन की विशेषताएं, ये सब उतना जरूरी नहीं है। हाँ, जरूरी यहाँ पे ये है, एक होता है हार्ड सॉफ्ट, एक सॉफ्ट सॉफ्ट। हार्ड सॉफ्ट क्या होता है जी? यह सस्ते तेल एवं वसाओं से बना होता है जो कपड़ा साफ करने में काम आता है। कपड़ा साफ करने में कौन सा साबुन काम आता है? वो कठोर साबुन काम आता है, ठीक है ना। और मुलायम साबुन क्या होता है? यह उच्च कोटि के तेल एवं वसाओं से प्राप्त होता है जो स्नान करने में काम आता है। कपड़ा साफ करने में कठोर साबुन का यूज किया जाता है और स्नान करने में मुलायम साबुन यानी सॉफ्ट साबुन का यूज किया जाता है। और एक होता है ट्रांसपेरेंट साबुन, जिसको पारदर्शी साबुन बोलते हैं। साधारण साबुन को अल्कोहल में घुलाकर एवं विलयन को खूब गर्म करके एल्कोहल को बाष्पित करके पारदर्शी साबुन बनाया जाता है। जैसे पारदर्शी साबुन एक आता है जी, उस साबुन का नाम क्या है? उस साबुन का नाम है, जैसे पियर साबुन भी एक ट्रांसपेरेंट साबुन है, ठीक है ना। एक होता है हजामती साबुन। हजामती साबुन क्या बोलते हैं? सेविंग सोप। इस प्रकार के साबुन को कास्टिक पोटाश से बनाया जाता है। ये पॉइंट को याद करना है, कास्टिक पोटाश से किस चीज से बनाया जाता है? कास्टिक पोटाश से बनाया जाता है। इसमें कुछ रेजिन और ग्लिसरॉल मिला होता है, ये पॉइंट भी इंपॉर्टेंट है। ये रेजिन झाग उत्पन्न करता है और ग्लिसरॉल झाग को सूखने नहीं देता। रेजिन और ग्लिसरॉल इसलिए मिलाया जाता है ना कि रेजिन जो है ना वो झाग उत्पन्न करता है, यानी फेना उत्पन्न करता है, और ग्लिसरॉल जो है वो फेना, वो झाग को सूखने नहीं देता है। एक होता है मेडिकेटेड सोप। इस प्रकार के साबुन कुछ औषधि बनाने में किया जाता है, जैसे नीम का साबुन, ये सब क्या है, मेडिकेटेड सोप का एग्जाम्पल है। कुछ हम लोग डिटर्जेंट के बारे में देख लेते हैं। डिटर्जेंट क्या होता है जी, ठीक है ना, ये सब इंडस्ट्रियल रिलेटेड क्वेश्चन है और यहाँ से पूछा जाता है। इसमें क्या होता है, यह लंबी श्रृंखला वाले हाइड्रोकार्बन होते हैं जो श्रृंखलाओं के अंत में ध्रुवीय समूह बने होते हैं। साबुन के रूप में उत्तम है कि ये सी एच प्लस टू और एम जी प्लस टू और F E plus three ion के साथ अघुलनशील लवण है। ये सब पढ़ लीजिएगा, ठीक है ना। इसका एग्जाम्पल सिर्फ याद कर लीजिए। अपमार्जक का क्या होता है, sodium, sodium alkyl sulphonate, sodium alkyl benzo, बे, बेंजीन सल्फोनेट, ये सब उसका एग्जाम्पल है। डिटर्जेंट में एंजाइम मिला हुआ होता है, जो डिटर्जेंट में एंजाइम मिला हुआ हो, हुआ पदार्थ बहुत ही साफ धुलाई करता है। इस प्रकार धुलाई को माइक्रो धुलाई बोला जाता है। यहाँ पर उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, इंपॉर्टेंट इसको एक बार डिफरेंस साबुन और डिटर्जेंट का डिफरेंस एक बार पढ़ लीजिएगा। ये टेबल को एक बार पढ़ लीजिए। जैसे साबुन बसा अम्लों का सोडियम लवण है, लेकिन अपमार्जक बेंजिक सल्फोनिक अम्ल का सोडियम लवण है। ये डिफरेंस पढ़ लीजिएगा, ठीक है ना। पेड वाले ग्रुप में डिफरेंस जो ये जो है PDF प्रोवाइड करा दिया जाएगा, डिफरेंस पढ़ लीजिएगा। तेल और बसा के बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं।
तेल और बसा के बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं क्या है जी। तेल, ऑयल और फैट, उच्च बसा अम्लों से बने ग्लिसरॉल तेल बसा का, तेल बसा कहलाते हैं। ग्लिसरॉल ट्राईहाइड्रिक एल्कोहल है। ग्लिसरॉल क्या है? ट्राईहाइड्रिक एल्कोहल है। इसके एस्टर ग्लिसराइड कहलाते हैं। यहाँ पे ये पॉइंट याद करना है, ये यहाँ से ये क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है ना। बाकी यहाँ पे उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। केमिकल कंपोजिशन की बात करते हैं, यह रासायनिक दृष्टि से तेल और वसा के कुछ अधिक अंतर नहीं होते हैं, लेकिन इन दोनों में साधारणतः एस्ट्रिक और पोमिटिक और ओलेइक अम्लों के ग्लिसरॉल के साथ बने ट्राइस्टर पाए जाते हैं। ये भी उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। ऑयल के बारे में भी थोड़ा सा देख लेते हैं, एक बार PDF पढ़ लीजिएगा, उतना इंपॉर्टेंट जो इंपॉर्टेंट है जहां से क्वेश्चन पूछा जाता है वो मैं आपको टिक लगाते चल रहा हूं, ठीक है ना। बाकी फुली तरह से जो है ना थियोरेटिकल है चैप्टर। खनिज तेल यानी मिनरल ऑयल क्या है? ये खनिजों से प्राप्त होता है। खनिज तेल खनिजों से प्राप्त होता है, जैसे यह एक हाइड्रोकार्बन यौगिक है। यह क्या है? हाइड्रोकार्बन का यौगिक है। सुगंधित तेल क्या होता है जी? यह सुगंधित द्रव के रूप में फूल, पत्ती आदि से प्राप्त किया जाता है सुगंधित तेल। यह एक बाष्पशील होता है, जैसे चमेली का तेल, गुलाब का तेल, तारपीन का तेल, ये सब क्या है? सुगंधित तेल है। ये जस्ट एग्जाम्पल है। ग्लिसरॉल, वनस्पति, प्लांट एवं एनिमल ऑयल, ये सब एक बार पढ़ लीजिएगा। ये डिफरेंस है खनिज तेल और साधारण तेल का, यहाँ से क्वेश्चन उतना नहीं पूछता। वैक्स के बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं। वैक्स यानी मोम, तेल एवं वसा के समान मोम की प्रकृति में पाए जाने वाला एक एस्टर होता है, लेकिन यह एस्टर ग्लिसराइड से भी भिन्न होता है, जिसमें उच्च वसीय अम्ल के अणु ग्लिसराइल के स्थान पर उच्च मोनोहाइड्रिक अल्कोहल को मिलाकर के एस्टर को निर्माण करते हैं। ये सब उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। यहाँ पे इंपॉर्टेंट कहाँ पे ये है, ये देखिएगा। पैराफिन मोम क्या है जी? यह पेट्रोलियम से प्राप्त होता है। ये पॉइंट को याद कीजिएगा। पैराफिन मोम जो है पूछा गया किससे प्राप्त होता है? पेट्रोलियम से प्राप्त होता है और ये उच्च हाइड्रोकार्बन का बना होता है। शहद की मक्खी का मोम अगर देखा जाए, शहद की मक्खी का मोम ये क्या होता है? शहद की मक्खी का मोम जो होता है यह मुख्यतः मिरिसिल पोमिटेट पाया जाता है इसमें, ठीक है ना। यहाँ पे ये वाला इंपॉर्टेंट है। स्पर्मी मोम जो है यह स्पर्म व्हेल मछली से प्राप्त होता है और इसमें सेटिल पोमिटेट पाया जाता है। यह एसेटिल एल्कोहल एवं पोमिटेट अम्ल बनता है। इसका सूत्र देखिए, ये याद कर लीजिएगा, पूछ सकता है, इसको याद कर लेना है, ठीक है ना। क्या है? स्पर्मेटी मोम, इसको इसका सूत्र है, याद कर लीजिएगा।
बाजारू मोमबत्ती क्या है? मोम ठोसीय बसीय अम्लों का मिश्रण होता है, जिसमें मुख्य रूप से एस्ट्रिएटिक अम्ल और पोमिएटिक अम्ल मिश्रित होता है। मोमबत्ती की बात कर रहा है, मोम की। डाई की बात करते हैं, रंजक जिसको बोलते हैं, डाई यानी रंजक। विभिन्न प्रकार के देखिएगा यहाँ पे जो मोमबत्ती है ना, ये बाजारू मोमबत्ती जो बाजारों में मिलता है ना, वो चीज के बारे में यहाँ पे बोल रहा है। यह ठोस, यह मोमबत्ती जो है ना, ठोस बसीय अम्लों का मिश्रण होता है। इसमें मुख्य रूप से एस्ट्रिएटिक अम्ल एवं पोमिएटिक अम्ल मिश्रित रहते हैं। डाई की बात करते हैं, विभिन्न प्रकार के रेशों को रंगीन करने के लिए जिन रंगीन यौगिकों का प्रयोग किया जाता है उसी को रंजक बोलते हैं। रंजक अलग अलग गुण होता है, एक बार पढ़ लीजिएगा। जो कलर करते हैं जी उसी चीज को बोल रहा है डाई यानी कलर करने के लिए, कलर वाला ये चीज है, एक बार पढ़ लीजिएगा। यहाँ से उतना इंपॉर्टेंट तो मुझे नहीं लग रहा है यहाँ से, लेकिन एक बार पढ़ लीजिएगा, उतना इंपॉर्टेंट नहीं है पॉइंट, ठीक है ना। जो जो पॉइंट इंपॉर्टेंट है वो मैं आपको समझा दिया हूँ। अब आइए हम लोग क्वेश्चन लगाते हैं। बहुत थ्योरी देख लिए, क्वेश्चन लगाइएगा, किस टाइप का क्वेश्चन पूछता है वो चीज को जानना जरूरी है। सभी बच्चे थ्योरी लगाने के लिए रेडी हो गए हैं तो सभी लोग वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए। जो स्टूडेंट अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किए फटाफट वीडियो को लाइक करें। हाँ बनाइएगा जी। थर्मोप्लास्टिक क्या है? थर्मोप्लास्टिक क्या है, यहाँ से क्वेश्चन आपको पूछा जाएगा। देख सकते हैं इस चैप्टर से कौन कौन क्वेश्चन पूछता है, बताइएगा सभी लोग। थर्मोप्लास्टिक क्या है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है। थर्मोप्लास्टिक क्या है, सभी लोग बताइएगा। थर्मोप्लास्टिक क्या है? चार ऑप्शन दिया गया है, पॉलीथीन, पीवीसी, पॉलीस्ट्रीन। देखिएगा एग्जांपल में बताया था ना, एग्जांपल पूछा जाता है, एग्जांपल देखिए पूछ दिया ना, इसी टाइप का क्वेश्चन इस इस, इस टॉपिक से पूछा जाता है। थर्मोप्लास्टिक क्या है जी? ये पॉलीथीन भी है, पीवीसी और पॉलीस्ट्रीन भी है, उपयुक्त सभी हो जाएगा। ऑप्शन डी जो बोल रहे हो बिल्कुल करेक्ट आंसर बोल रहे हो। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन के लिए जो बोल रहे हो ना वो बिल्कुल करेक्ट आंसर बोल रहे हो। चलिए आगे क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन जो आपसे पूछा जा रहा है, प्राकृतिक रेशम क्या है? प्राकृतिक रेशम क्या है सब लोग बताइएगा। प्राकृतिक रेशम क्या है? चार ऑप्शन दिया गया है, सबके आंसर आना चाहिए। प्राकृतिक रेशम क्या है जी? प्राकृतिक रेशम पॉलिस्टर है, पॉलीमर है, पॉलीएमाइड है, बताइएगा सभी लोग। प्राकृतिक रेशम क्या है? प्राकृतिक रेशम जो है ना पॉलीएमाइड है। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा, प्राकृतिक रेशम पॉलीएमाइड है। अगला क्वेश्चन जो आपसे पूछा गया है वो क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को देखिए, थर्ड नंबर क्वेश्चन, कृत्रिम रेशम निम्न में से किससे तैयार किया जाता है? देखिएगा जो मैं आपको बताया था ना कि एग्जाम्पल पूछा जाता है, एग्जाम्पल एक बार देख लीजिएगा सभी, उसका थ्योरी का पूछा जाता है। कृत्रिम रेशम निम्न में से किससे तैयार किया जाता है, सब लोग बताइएगा। चार ऑप्शन दिया गया है, lactose, galactose, maltose, cellulose. Cellulose से तैयार किया जाता है। ऑप्शन डी जो बोल रहे हो बिल्कुल करेक्ट आंसर बोल रहे हो। चलिए आगे बढ़ते हैं।
अगला क्वेश्चन देखिए, पीवीसी का फुल फॉर्म पूछ दिया ना, इसी टाइप क्वेश्चन पूछा जाता है। पीवीसी का फुल फॉर्म मैं अभी भी जस्ट बताया, सभी लोग बताइएगा। प्रत्येक स्टूडेंट से आंसर आना चाहिए, पीवीसी का फुल फॉर्म क्या होता है? प्रत्येक स्टूडेंट से आंसर आना चाहिए जी, पीवीसी का फुल फॉर्म क्या होता है, सभी लोग बताइएगा। पीवीसी का फुल फॉर्म क्या होता है? पॉलीविनाइल क्लोराइड होता है। क्या होता है? पॉलीविनाइल क्लोराइड होता है। ऑप्शन ए जो बोल रहे हो ना, वो बिल्कुल करेक्ट आंसर बोल रहे हो। पीवीसी का फुल फॉर्म पॉलीविनाइल क्लोराइड होता है। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है, वो चीज को देखिए। क्वेश्चन है, कृत्रिम रेशा बनाने में सर्वप्रथम प्रयोग किया गया पदार्थ कौन सा था? कृत्रिम रेशम बनाने में सर्वप्रथम प्रयोग जो किया गया था वो पदार्थ कौन सा था, बताइएगा सभी लोग। कृत्रिम रेशम बनाने में जो प्रयोग किया गया था पदार्थ, वो पदार्थ का नाम क्या था जी? कृत्रिम रेशम बनाने में जो यूज किया जाता है उसको सेलुलोज नाइट्रेट बोला जाता है। क्या बोला जाता है? Cellulose nitrate. अगला क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है, ये क्वेश्चन को बनाइएगा, टेलीविजन का केस साधारणतः किस प्लास्टिक से बना होता है? टेलीविजन का केस साधारणतः किस प्लास्टिक से बना होता है? बेकेलाइट, पॉलीविनाइल, बताइएगा। टेलीविजन यानी टीवी का जो केस होता है ना, ऊपर जो बॉडी जो होता है वो किस चीज का बना होता है? बेकेलाइट प्लास्टिक का बना होता है। किसका? बेकेलाइट जो बोल रहे हो ना, वो बिल्कुल करेक्ट आंसर बोल रहे हो। फुल एनर्जेटिक के साथ सभी लोग आंसर दीजिए, कोई आपस में बातें नहीं करेगा, ऑप्शन ए करेक्ट आंसर होगा। चलिए अगला क्वेश्चन, नायलॉन का अनुसूत्र पूछ भी दिया। देखिएगा नायलॉन का अनुसूत्र क्या होता है जी, याद है किसी को? नायलॉन का अनुसूत्र क्या होता है? N H O C C H two C O N H C H two six H N O C, ये जो है याद कर लीजिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, नीली काली स्याही के निर्माण में प्रयुक्त होने वाला पदार्थ कौन सा है? नीली काली स्याही के निर्माण में प्रयोग होने वाला पदार्थ कौन सा है जी, सब लोग बताइएगा। नीली काली स्याही के निर्माण में प्रयोग होने वाला पदार्थ कौन सा है? उसको गैलिक अम्ल बोला जाता है। ऑप्शन डी करेक्ट आंसर होगा, गैलिक अम्ल। चलिए अगला क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है। अगला क्वेश्चन है, थर्मोसेटिंग प्लास्टिक का एग्जाम्पल क्या है? थर्मोसेटिंग प्लास्टिक का एग्जाम्पल क्या है, सब लोग बताइएगा। थर्मोसेटिंग प्लास्टिक का एग्जाम्पल क्या है, सब लोग आंसर दीजिएगा। थर्मोसेटिंग प्लास्टिक का एग्जाम्पल क्या है? थर्मोसेटिंग प्लास्टिक का एग्जाम्पल क्या है जी? बेकेलाइट ही है, ठीक है ना। थर्मोसेटिंग प्लास्टिक का उदाहरण बेकेलाइट प्लास्टिक है। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है, क्लोरोफॉर्म। क्लोरोफॉर्म क्या है बताइएगा सभी लोग। क्लोरोफॉर्म क्या है? क्लोरोफॉर्म क्या है सभी लोग बताइएगा। क्लोरोफॉर्म क्या है जी? क्लोरोफॉर्म एक निश्चेतक दवा है, ठीक है ना। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा।
चलिएगा, ये क्वेश्चन को बनाइएगा, फिनॉल से प्राप्त विस्फोटक का नाम क्या है? फिनॉल से जो विस्फोटक प्राप्त होता है उसका नाम क्या है? सारा चीज बताया गया है। फिनॉल से जो विस्फोटक प्राप्त होता है उसका नाम क्या है? उसका नाम है पिक्रिक अम्ल, ठीक है ना, पिक्रिक अम्ल, ऑप्शन डी करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, टीएनटी का पूरा नाम बताइए। टीएनटी का पूरा नाम बताइए सब लोग। टीएनटी का पूरा नाम आप फुल फॉर्म पूछा जा रहा है, मैं बताया था ना फुल फॉर्म इसका पूछा जाता है। टीएनटी का फुल फॉर्म क्या होता है? ट्राई नाइट्रो टाइलून, ट्राई नाइट्रो टालुइन होता है, ठीक है ना, tri nitro toluene, option C correct answer होगा। टेट्रा नाइट्रो नहीं, ट्राई नाइट्रो होता है। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है, टीएनजी का फुल फॉर्म, देखिए पूछ दिया ना, फुल फॉर्म में आपको बताया था। टीएनजी का फुल फॉर्म क्या होता है जी बताइएगा सभी लोग। टीएनजी का फुल फॉर्म क्या होता है? टीएनजी का फुल फॉर्म क्या होता है? ट्राई नाइट्रोग्लिसरीन होता है। क्या होता है? ट्राई नाइट्रोग्लिसरीन होता है टीएनजी का फुल फॉर्म। टीएनजी का फुल फॉर्म क्या होता है? ट्राई नाइट्रोग्लिसरीन होता है। टीएनजी का फुल फॉर्म क्या होता है? ट्राई नाइट्रोग्लिसरीन होता है। टीएनजी का फुल फॉर्म क्या होता है? ट्राई नाइट्रोग्लिसरीन। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है, स्याही बनाई जाती है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, स्याही बनाई जाती है, किस चीज से स्याही बनाया जाता है जी? स्याही बनाई जाती है एनिलीन से। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, स्याही बनाई जाती है एनिलीन से। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है, कठोर जल में कपड़ा धोने के लिए प्रयोग किया जाता है। कठोर जल में कपड़ा धोने के लिए क्या प्रयोग किया जाता है? कठोर जल में कपड़ा धोने के लिए अपमार्जक का प्रयोग किया जाता है, ठीक है ना। कठोर जल में कपड़ा धोने के लिए अपमार्जक, कठोर जल, सॉफ्ट जल, हॉट वाटर, ये सब जो आपको बताया था थ्योरी में, ठीक है ना। देखिए एग्जाम्पल में आ गया ना क्वेश्चन में। चलिएगा अगला क्वेश्चन आपसे क्या पूछा जा रहा है, साबुन बनाने में तेल के साथ प्रयोग किया जाता है, कौन सा तेल यूज किया जाता है जी? साबुन बनाने में तेल के साथ प्रयोग किया जाता है, किसका प्रयोग किया जाता है? साबुन बनाने में कास्टिक सोडा का यूज होता है। किसका? Caustic soda, option B correct answer होगा। सा, साबुन बनाने में तेल के साथ पर कास्टिक सोडा का प्रयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है, लॉरिल एल्कोहल का सूत्र, इसको बीवीएल लगाइए सभी लोग। लॉरिल एल्कोहल का सूत्र क्या होता है जी? वैसे मैं फॉर्मूला का लिस्ट भी प्रोवाइड करा दिया गया था, और मैं आप लोग को जो है ना एक इम्पोर्टेंट जो है केमिकल कंपाउंड का लिस्ट प्रोवाइड कराऊँगा, साथ में तत्व संकेत और उसका जो उसका भी लिस्ट मैं आपको प्रोवाइड कराऊँगा। स्मरणीय तथ्य है वो वहां से क्वेश्चन जो है पूछा जाता है।
लॉरिल एल्कोहल का सूत्र क्या होता है? पेड ग्रुप में सारा जो है PDF प्रोवाइड करा दिया जाएगा। लॉरिल एल्कोहल का सूत्र क्या होता है जी? सी बारह एच पच्चीस ओ एच होता है। क्या होता है? सी बारह एच पच्चीस ओ एच होता है। सी बारह एच पच्चीस ओ एच होता है। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा क्या जा रहा है, मलेरिया में प्रयोग की जाने वाली औषधि का नाम क्या है? भी लगाइए, अच्छा क्वेश्चन है। मलेरिया में प्रयोग की जाने वाली औषधि का नाम क्या है? क्लोरोक्वीन है। क्या है जी? क्लोरोक्वीन है। ऑप्शन सी करेक्ट आंसर होगा। मलेरिया, मलेरिया में प्रयोग किए जाने वाला औषधि का नाम क्या है? क्लोरोक्वीन है, ठीक है ना। क्लोरोक्वीन ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है, प्राकृतिक प्राकृतिक रेशा कौन सा है? इसको भी लगाइएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। प्राकृतिक रेशा कौन सा है जी? प्राकृतिक रेशा कौन सा है सब लोग बताइएगा। प्राकृतिक रेशा रेशम, रेशम इस क्वेश्चन का बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है, ध्यान से देखिएगा, वैसलीन में जीवाणुनाशक के रूप में प्रयुक्त होता है। वैसलीन में जीवाणुनाशक के रूप में क्या प्रयुक्त होता है बताइएगा सभी लोग। वैसलीन में जीवाणुनाशक के रूप में जिंक ऑक्साइड का यूज होता है। किसका? जिंक ऑक्साइड का। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है, ध्यान से देखिएगा क्या क्वेश्चन है। हजामत बनाने वाले साबुन में उत्पन्न झाग को सुखाने के लिए निम्न पदार्थों का प्रयोग किया जाता है। हजामत बनाने वाले साबुन में झाग को सुखाने के लिए क्या क्या प्रयोग किया जाता है जी? झाग सुखाने के लिए ये दोनों चीज बताया गया था, बताइएगा सभी लोग। ग्लिसरॉल का प्रयोग किया जाता है, ठीक है ना, ग्लिसरॉल का प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, डायनामाइट का आविष्कार किसने किया था? इसको भी लगाइए, अभी मैंने बताया हूं। डायनामाइट का आविष्कार किसने किया था जी? अल्फ्रेड नोबेल ने किया था। कौन किया था? Alfred Nobel. Option D correct answer होगा। डायनामाइट का आविष्कार किसके द्वारा किया गया था? अल्फ्रेड नोबेल के द्वारा किया गया था। और आगे भी है क्या? नहीं, यहाँ पे हम लोग क्लासेज को द एंड करते हैं। क्लासेज क्या हो गया? The end हो गया। और ये जो है हम लोग industrial industrial chemistry IC industrial chemistry का जो है ना हम लोग क्लासेज द एंड कर लिए हैं। आज जो डेट है बीस छः है, बीस छः दो हजार बीस है ना, बीस छः दो हजार बीस। इसका पेड ग्रुप में जल्द PDF प्रोवाइड करा दूंगा। सभी लोग वीडियो, वीडियो को लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें जो अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया। वीडियो को सभी लोग लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। और जितना क्लासेज अब तक हो गया है ना उस, उसका स्टडी मटेरियल, स्टडी PDF चाहिए तो जल्द से जल्द ज्वाइन कीजिए, क्योंकि अब जो है ना रिवीजन करने का टाइम आ गया। आप पेड ग्रुप जल्द से जल्द ज्वाइन कर लीजिए। पेड ग्रुप ज्वाइन करने का नंबर है पचासी चौवालीस इकसठ तिरपन बावन, ये मेरा पर्सनल व्हाट्सएप नंबर। इस व्हाट्सएप नंबर पर आपको मैसेज करना है। मात्र आपको 399 लग रहा है, तीन सौ निन्यानवे रुपये में आपका पूरा जितना क्लासेज हो गया ना उसका सारा स्टडी मटेरियल मिल जाएगा। ठीक है, पूरा जो है मतलब कंप्लीट पैकेज क्वेश्चन बैंक के साथ में और पूरा क्लासेज के, के साथ में आपको उसका सॉल्यूशन के साथ, वीडियो के साथ में पूरा स्टडी मटेरियल वहां पे मिल जाएगा। ठीक है ना, तो सभी लोग ज्वाइन कर लीजिएगा जो अभी तक ज्वाइन नहीं किए। लगभग 175 प्लस स्टूडेंट ज्वाइन ऑलरेडी कर चुके हैं। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।